नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। मैं अनिकेत कौशिक हमारे YouTube channel Wisdom Defence Academy पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे सैनिक स्कूल से जुड़ी सभी IMPORTANT DATES की। तो फटाफट से देखते हैं इस वीडियो को। उससे पहले जितने भी न्यू व्यूअर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और अगर आपको हमारी दी गई इन्फॉर्मेशन पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए देखते हैं फटाफट से IMPORTANT DATES जो भी सैनिक स्कूल परीक्षा 2023 से जुड़ी हुई हैं। तो सबसे पहले आता है ऑनलाइन सबमिशन ऑफ फॉर्म। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो 21/10/2022 से 30/11/2022 तक शाम 5 बजे तक आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हो। याद रखिएगा 30 नवंबर 2022 शाम 5 बजे तक ही फॉर्म को फिल किया जा सकता है। हाँ, अगर आप चाहो तो पेमेंट के लिए आपको टाइम ज़्यादा मिलता है, यानी अगर आपको ट्रांजैक्शन जो फीस पेमेंट करनी होती है फॉर्म की, उसके लिए जो लास्ट डेट रहेगी वो 30 नवंबर 2022, लेकिन रात के आप ग्यारह बजकर पचास मिनट तक पेमेंट कर सकते हो। लेकिन फॉर्म फिल करने का लास्ट टाइम जो है वो 5 बजे तक का है। शाम 5 बजे के बाद आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते। अगर आपने फॉर्म फिल कर दिया तो फिर आप उसमें क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो रात को 11:50 तक भी। फिर बात करते हैं correction of details filled in application form. सिर्फ वेबसाइट पर ही जाकर ये काम किया जा सकता है। अगर आपने फॉर्म गलत भर दिया, ठीक है, तो आप लोग करेक्ट कर सकते हो। राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल में हमें ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता, जबकि सैनिक स्कूल में हमें ये ऑप्शन मिल जाता है। हम चाहें तो फॉर्म को एडिट कर सकते हैं, जो भी डिटेल्स हमने गलत भरी उसको करेक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए करेक्शन पोर्टल हमारा खुलेगा 2 दिसंबर 2022 से 6 दिसंबर 2022 तक। तो ये आपके वो दिन रहेंगे जब आप अपने फॉर्म को करेक्ट कर सकोगे। फिर बात करते हैं download of admit card. Admit card जो है वो 25 दिसंबर के बाद आपको अवेलेबल हो जाएगा। ये टेंटेटिव डेट है, चेंज भी हो सकती है, 2-4 दिन प्लस या माइनस हो सकता है, ठीक है। तो आप अपने एडमिट कार्ड को 25 दिसंबर के बाद से वेबसाइट पर ही डाउनलोड कर पाओगे। उसके लिए सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। फिर बात करते हैं एग्जामिनेशन। आप सबको पता है 8 जनवरी 2023 संडे वाले दिन का एग्जामिनेशन रहेगा। अगला आता है display of scanned OMR answer sheet, question paper set and answer key. ये टेंटेटिव है, ज-, लगभग 30 जनवरी के आसपास ये हो जाएगा, आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा। यानी आप अपने ओएमआर शीट देख पाएंगे कि जो बच्चे ने पेपर अटेम्प्ट किया है उसकी ओएमआर शीट की एक स्कैंड कॉपी आप चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। आपको क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएगा और उसकी आंसर की भी मिल जाएगी, लेकिन उस आंसर की में हम करेक्शन कर सकते हैं अगर हमें दिक्कत हो, है ना, हम करेक्शन के लिए डाल देते हैं। वो सारा प्रोसेस भी मैं बताऊंगा आ, आने वाली वीडियोस में। जैसे जैसे एग्जाम होगा, दिन आगे बढ़ेंगे, हर चीज़ पर, हर अपडेट पर हमारे चैनल पर वीडियो आती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट लगभग पाँच फरवरी तक हमें रिजल्ट दिख जाएगा। पाँच फरवरी के बाद फिर मेडिकल होगा, फिर फाइनल मेरिट बनेगी। तो पाँच फरवरी के आसपास, है ना, टेंटेटिव है, पाँच सात दिन ऊपर नीचे हो सकता है, बट उम्मीद रहेगी कि पाँच फरवरी तक, पाँच से दस फरवरी के बीच में हमें इस साल का रिजल्ट भी मिल जाए। ठीक है, हमें मिल जाए वो सिलेक्टेड चैंपियंस हमारे जो सैनिक स्कूल के लिए सेलेक्ट हो गए हैं और जा रहे हैं सैनिक स्कूल में। तो आप लोग फटाफट से प्रिपरेशन कीजिए। कभी कोई इशू आता है, कोई प्रॉब्लम आती है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, आपके हर इशू को हम रिजॉल्व करेंगे। आपको कुछ नहीं करना, बस इस नंबर को इंस्टॉल करना है, इस नंबर को आप सबने अपने अपने फ़ोन के अंदर सेव करना है और बस कॉल कीजिए हमें जब भी कोई प्रॉब्लम हो। ये IMPORTANT DATES रहेंगी। अगर आप चाहें तो एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड पर हमारी क्लासेस चलती हैं। आपको बिल्कुल लो बजट में हम अपना कोर्स देते हैं, बिल्कुल आपके मोस्ट अफोर्डेबल कोर्सेज जो है I guess हम यहाँ पर रन कर रहे हैं इस वक्त। तो आप चाहें तो उस कोर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। ज्वाइन कीजिए हमारी एकेडमी को, स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।